गुरुवर आपके चरणों में साधर नमस्कार नाम नमस्ते गुरुवर मैं पूछना चाहता हूँ अमास में माता पिता का तरपन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए उसको क्या फल मिलता है मैं यह पूछना चाहता हूँ अभी थोड़ी समय में यानि के पांचार दिन के ब और कोई पितर पक्ष भी कहते हैं तो उसमें सब तिथियों की अपनी अपनी महिमा है और किसी भी तिथी की महिमा अगर नहीं भी है पर हमारे पूरवज हमारे माता पिता जिस तिथी में जाते हैं प्रभु की शरण में उसी तिथी को मानकर हम उनका तरपन सराद करते हैं पर तो सर्वपित्र अमावश्या जो होती है वो इसलिए होती है कि पूरे चोदे दिन में अगर हम अपनी माता पिता का दादी दादा का पूर्वजों का स्राद नहीं कर पाए तरपन नहीं कर पाए उनकी याद नहीं कर पाए उनका पानी नहीं छोड़ पाए तो हम भूले जो भी हमारी यादों से पहले चले गए होंगे जिनका नहीं हो पाया हुगा कल्यान या विधि तो सर्वपित्र-अमावत्या में श्रादपक्ष की अंत्युम दिन हम सब का नाम लेकर पौरानिक जो परंपरा है विधी है दुख कर सकते हैं और सरवपित्र अमावश्या के दिन माता पिता का दादे दादा का किसी का भी इसराद हो सकता है तरपन हो सकता है विधी हो सकती है क्योंकि वो सरवपित्र अमावश्या है ही उसी लिए उसका नाम ही रखा है कि बागी तिथियों में कुछ कम ज्यादा हो गया भूल हो गई नहीं कर पाए कोई परिस्तिति आ गई तो आप उन चौदे तिथियों का मिला करके किसी भी तिथी का अमावश्या के दिन कर सकते हैं और सराध्यों की जो अमावश्या है वो ही पित्रों के लिए विसे मानी गई है तो उसमें आप आराम से अपने माता पिता का तरपन पूजा जो भी आप करते कर सकते हैं और उसका लाव जो भी पुरान के मैध्यम से लिखा है वो अवस्या आपको प्राप्त होगा क्योंकि हमारे विद्वान महत्मा संतिया आचार पंडितों ने जो भी होगा और जो लाप राप्त होता है ना वो गूड है गुपत है वो तो लाव देने वाला ही जानता है या लाव लेने वाला जानता है हम लोग जो विधी करते हैं उसका हमें धर्शन थोड़ी होता है कि कौन सा लाम मिला कौन सा फल मिला हमारे पूरवजों को क्या फल मिला ह क्या नहीं मिला होगा वो तो केवल करता और करता का फल देने वाला विधाता ही जानता है हमारा काम केवल करम करना है हमारा काम विधी करना है तो आप जो विधी है उनको अच्छी तरह करें सरद्धा से करें अवस्या आपके पितरों को आपको फल प्राप्ती होगी उसमें अ बाद